Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI tuition में। दोस्तों, कल की डेट में जो एग्ज़ाम हुआ है BARC का, इसमें जो है सेकंड पाली में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सभी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा अगर आप सभी का आने वाले दिनों में एग्ज़ाम होने वाला है तो। तो देखिए यहाँ पर जो है टोटल 50 नॉन टेक्निकल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी धातु जो है मुक्त अवस्था में पाई जाती है? सोडियम, सोना, पोटेशियम या कैल्शियम। तो कौन सी धातु जो है मुक्त अवस्था में पाई जाती है? इसका करेक्ट आंसर है गोल्ड, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है, यदि एक वस्तु का संवेग को जो है 3 गुना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? तिगुनी हो जाएगी, कोई परिवर्तन नहीं होगा, 6 गुना हो जाएगा या 9 गुना हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर डी। इसका जो है संवेग तिगुना करने पर इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है ये 9 गुना हो जाएगी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जो है पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे हल्का पदार्थ है? ऑप्शन है एरोग्राफेन, एरोग्राफाइट, कार्बाइन या डायमंड यानी कि हीरा। तो सबसे कठोर जो पदार्थ होता है वो होता है हीरा, और सबसे जो हल्का पदार्थ होता है एरोग्रेफीन होता है। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा, तरंग दैर्ध्य का एसआई मात्रक पूछा गया है। ऑप्शन है हर्ट्ज, मीटर, सेकंड और किलोग्राम। तरंग दैर्ध्य का एसआई मात्रक जो होता है ये होता है मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। पांचवा है, जब वस्तुएं द्रव से होकर गुजरती हैं तो द्रव द्वारा उत्पन्न कौन सा बल लगाया जाता है? ऑप्शन है चुंबकीय बल, गुरुत्वाकर्षण बल, घर्षण बल या विद्युत बल। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यहाँ पर जो है घर्षण बल लगाया जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। छठा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में प्रतिरोध काल लगभग शून्य तापमान गुणांक होता है? ऑप्शन है मैंगनीज, पोर्सिलिन, कार्बन या कॉपर। तो किस पदार्थ का में प्रतिरोध का लगभग जो है शून्य तापमान गुणांक होता है? तो ये होता है मैंगनीज में। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है।
सातवां है, प्रिज्म से प्रकाश के गुजरने पर कौन सा रंग जो है सबसे कम विचलित होता है? बैंगनी, नीला, लाल या हरा? तो करेक्ट आंसर है लाल। और सबसे अधिक जो विचलित होता है वो कौन सा होता है? बैंगनी होता है, सबसे कम लाल होता है। तो सी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, नागार्जुन सागर बाँध जो है किस नदी पर बनाया गया है? तो ये जो है नागार्जुन सागर बाँध जो है कहाँ पर, किस नदी पर बनाया गया है? ये कृष्णा नदी पर बनाया गया है। तो सी ऑप्शन राइट आंसर है। ये बाँध जो है कहाँ पर है, आप सभी कमेंट में इसका आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नौवां है, भारत के किस राज्य ने जो है जंक फूड पर फैट फैट टैक्स लगाया है? तो कौन से राज्य ने जंक, जो जंक फूड होता है इस पर फैट टैक्स लगाया है? राजस्थान, केरल, बिहार, आंध्र प्रदेश। तो करेक्ट आंसर है Kerala. Option B right answer है। क्वेश्चन नंबर दसवां, आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 जो है किस देश में आयोजित किया गया था? इंग्लैंड में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में या इंडिया में? तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन सी न्यूजीलैंड में आईसीसी महिला वर्ल्ड कप 2022 आयोजित किया गया था और पुरुष वाला 2023 में हुआ था। इंडिया में भी हाल ही में समाप्त हुआ, जिसमें जो है ऑस्ट्रेलिया की जीत हुई। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कूलम्ब प्रति सेकंड जो है किसके बराबर होता है? एम्पियर, ओम, वोल्ट और जूल। तो कूलम्ब प्रति सेकंड जो है किसके बराबर होता है? एम्पियर के बराबर होता है। ये ऑप्शन राइट आंसर है। अगला देखिए बारह नंबर, दूर से चमक चमकते पिंड के तापमान को किस यंत्र के द्वारा निर्धारित किया जाता है? ऑप्शन है पारद थर्मामीटर, गैस थर्मामीटर, पायरोमीटर या रंगीन थर्मामीटर। तो दूर से चमकते पिंड के तापमान को जो है किससे नापा जाता है? पायरोमीटर से मापा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए जो है न्यूनतम दूरी जो है मीटर में कितनी होनी चाहिए? तो ये कितनी होनी चाहिए? सत्रह मीटर होनी चाहिए प्रतिध्वनि को सुनने के लिए। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इनमें से किस रसायन को फोटोग्राफी में फिक्सर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? तो इस फोटोग्राफी में फिक्सर के तौर पर जो है किसका इस्तेमाल करते हैं? सोडियम थायोसल्फेट का यूज किया जाता है। तो बी ऑप्शन राइट आंसर है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भौतिक मात्रा एंट्रोपी की इकाई क्या होती है? ऑप्शन है वाट प्रति केल्विन, न्यूटन प्रति केल्विन, पास्कल प्रति केल्विन या जूल प्रति केल्विन। तो करेक्ट आंसर है जूल प्रति kelvin. D option right answer है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, तीन संख्याओं का अनुपात जो है दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है, या सी एफ जो दे रखा है पैंतीस है, एल सी एम ज्ञात करना है। तो एच सी एफ जो होता है पैंतीस है दे रखा है, यानी कि कॉमन नंबर दे रखा है थर्टी फाइव, तो संख्याएं क्या हो जाएंगी यहाँ पर सत्तर हो जाएंगी, पैंतीस त्रिक का यहाँ पर एक सौ पाँच हो जाएगा और ये एक सौ पैंतीस, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका एक सौ पैंसठ हो जाएगा ये, जब इसको संख्याएं ज्ञात करना होता है। और यहाँ पर कॉमन नंबर दे रखा है, तो कॉमन नंबर दे रखा है यानी कि पैंतीस इंटू टू यानी कि इंटू थ्री इंटू फाइव, तो यहाँ पर जब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका राइट आंसर आ जाएगा, यानी कि एक हज़ार पचास जो है इसका क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, यदि एक बढ़ई जो है ए और बी मिलकर जो है काम को दस दिन में करते हैं, बढ़ई ए जो है बी से दोगुना तेज है, तो बढ़ई ए अकेला काम कितने दिन में करेगा। देखिए यहाँ पर कैसे हल करेंगे, टोटल दस दिन में काम हो रहा है, ए की जो क्षमता है बी से क्या है दोगुनी है और बी की क्षमता एक, यानी कि टोटल जो क्षमता है ये तीन हो जाएगी। तो टोटल काम कितना हो जाएगा, दोनों मिलकर दस काम कर रहे हैं, दस दिन में काम कर रहे हैं, तो टोटल काम तीस दिन हो जाएगा। और तो इससे इस काम को जो है ये अकेला कितने दिन में करेगा, ए की क्षमता दो है यानी कि टोटल तीस काम है, तो करने में दो से भाग करेंगे तो पंद्रह इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, एक आदर्श विभव मापी का प्रतिरोध जो है कितना होता है, तो कितना होता है, इनफाइनाइट होता है, यानी कि इसका प्रतिरोध जो है अनंत होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, यक्ष कीड़ों को संचार के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता क्योंकि, क्योंकि जो है यक्ष कीड़े की जो वेधन क्षमता होती है सबसे अधिक होती है, इसलिए इसका यूज जो है यहाँ पर संचार में नहीं किया जाता है। अगला है, भूटान देश की मुद्रा क्या है, तो भूटान में जो है कौन सी मुद्रा चलती है, नोलो नोलोट्रम ये मुद्रा यहाँ भूटान में चलती है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, किसी परीक्षा के लिए उत्तीर्ण अंक जो है चालीस परसेंट है, एक विद्यार्थी ने एक सौ पचासी अंक प्राप्त किए, पंद्रह अंकों से फेल हो गया, तो अधिकतम अंक कितने हैं। देखिए सब बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चालीस परसेंट पाया पास करने के लिए, लेकिन चालीस परसेंट होता है पास करने के लिए, लेकिन पाया एक सौ पचासी और पंद्रह से फेल हो गया, यानी पंद्रह नंबर और पा जाता तो चालीस परसेंट हो जाता।
तो यानी कि एक सौ पचासी प्लस चालीस जोड़ेंगे तो दो सौ हो जाएगा। दो सौ की वैल्यू जो है चालीस परसेंट है, तो बीस परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? हंड्रेड, यानी कि बीस परसेंट कितना हो गया? हंड्रेड, तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा? पाँच सौ हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसका जो पूर्णांक है ये पाँच सौ है, यानी कि सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किसी पंचभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है? तो पंचभुज सभी कोणों का योग ज्ञात करने के लिए फार्मूला होता है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी होता है। तो पंचभुज दिया गया, भुजाओं की संख्या पाँच है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री से गुणा करेंगे, पाँच में से दो गए तीन गुणे एक सौ अस्सी करेंगे तो कितना आ जाएगा? पाँच सौ चालीस आ जाएगा। तो पाँच सौ चालीस डिग्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस दे रखा है, चौहत्तर प्लस बारह into zero point seven five minus छः। तो बारह into zero point seven five को लिख सकते हैं हम पचहत्तर बटे सौ लिख सकते हैं। तो इसको डिवाइड करेंगे, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस सौ के सौ हो जाएगा, चार तिया बारह, और यहाँ पर कितना हो जाएगा? नाइन हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? नाइन हो जाएगा। चौहत्तर प्लस नाइन माइनस सिक्स, तो यानी कि चौहत्तर में से प्लस तीन जोड़ देंगे कितना हो जाएगा? सतहत्तर हो जाएगा। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी। अगला देखिए चौबीस है, यदि पंद्रह कलमों का मूल्य जो एक सौ अट्ठानवे है तो जो है पच्चीस कलमों का मूल्य ज्ञात करना है। पंद्रह कलम का मूल्य कितना दे रखा है? एक सौ अट्ठानवे, तो पाँच कलम का मूल्य कितना हो जाएगा? एक सौ अट्ठानवे भागे कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। तीन छः अट्ठारह, यहाँ पर तीन छः अट्ठारह, यानी कि पाँच कलम का मूल्य कितना हो जाएगा? छाछठ। पाँच कलम का मूल्य कितना हो जाएगा? छाछठ। तो पच्चीस कलम का मूल्य कितना आ जाएगा? तो छाछठ गुणे पाँच कर देंगे तो तीन सौ तीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थे आज के क्वेश्चन जो कि पूछे गए थे। उम्मीद है आप सभी को पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.